आज हम आपको दिखाएंगे कैसे पीएम बनते ही सीएम मोदी पीएम मोदी को ही ट्रोल करने लगे हैं।
देश का एक कोना, अगर शरीर का एक अंग अगर काम नहीं करता है तो पूरा शरीर अपंग माना जाता है। शरीर जिस प्रकार से अगर देश का भी कोई कोना, देश का कोई क्षेत्र विकास से वंचित रह जाएगा तो देश विकसित नहीं हो सकता है।
और आपको पीएम मोदी के सीएम मोदी रहते हुए वाले कुछ भाषण दिखाते हैं जिसे देखकर मोदी खुद कहने लगेंगे,
हिपोक्रेसी की भी सीमा होती है।
विपक्षी सरकारों ने कर दिया है मोदी सरकार के मनमाने और पक्षपाती रवैये पर हल्ला बोल। लगातार विपक्षी पार्टियों द्वारा चल रही राज्य सरकारों का मोदी सरकार की तरफ से उनके राज्यों को उनका हक का पैसा दिया ही नहीं जा रहा है। क्या इन राज्यों की जनता से हार का बदला लिया जा रहा है? इसी पर प्रदर्शन हो रहा है। जंतर मंतर पर केरल के मुख्यमंत्री पिनरई विजयन के साथ दिल्ली और पंजाब के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल और भगवंत मान भी साथ खड़े हो गए। कर्नाटक सरकार में मंत्री प्रियांक खड़गे हर दिन Twitter पर इसी मुद्दे को जोर शोर से उठा चुके हैं। बंगाल के मुख्यमंत्री पहले ही इस पक्षपाती रवैये का जिक्र कर चुके हैं। उन्होंने बताया था कैसे केंद्र सरकार पश्चिम बंगाल के मनरेगा वर्कर्स का पैसा ही नहीं दे रही थी। तो जंतर मंतर पर पिनरई विजयन ने आरोप लगाया कि बीजेपी की केंद्र सरकार की फिस्कल पॉलिसीज के चलते उनका राज्य आर्थिक रूप से कमजोर हो रहा है। विजयन ने कहा कि मोदी सरकार ने स्टेट रिसीट्स में सत्तावन हजार चार सौ करोड़ रुपए की कटौती कर दी है और केंद्र जो टैक्स इकट्ठा कर रहा है उसमें उनके राज्य को अपने हक का पैसा नहीं मिल रहा। पिनरई विजयन ने कहा कि पिछले कुछ सालों से केंद्र सरकार ऐसे कानून बना रही है जिससे कई सेक्टर्स में वो राज्य की पावर और ड्यूटी पर कब्जा कर सके। यहां तक कि कानून व्यवस्था जैसे मुद्दे जो संविधान में स्टेट लिस्ट में रखे गए हैं उन पर भी केंद्र अपना कंट्रोल जमा रहा है। बिना राज्यों से उनकी राय या सलाह मशवरा किए कई मल्टीनेशनल अग्रीमेंट्स साइन किए जा रहे हैं जिनसे सीधा-सीधा राज्यों पर असर पड़ेगा। जब राय तक नहीं ली जा रही तो हमारी रजामंदी ली जाएगी, ये तो भूल ही जाइए। ये सब उदाहरण है कि कैसे राज्यों के अधिकार कुचले जा रहे हैं, जहां संविधान का पहला ही अनुच्छेद कहता है India that is Bharat shall be a union of states, यानी भारत राज्यों का एक संघ होगा। उसकी बजाय ये लोग अलोकतांत्रिक तरीके से यूनियन ओवर स्टेट्स यानी राज्यों पर केंद्र की हुकूमत चला रहे हैं। ये कहा पिनरई विजयन ने। वो आगे कहते हैं कि भारत का संविधान हमें फेडरल स्ट्रक्चर संघीय ढांचे का अधिकार देता है, लेकिन मोदी सरकार राज्यों का पैसा खुद खाकर उस संघीय ढांचे को खत्म कर रही है। इसके ठीक उलट यही लोग हैं जो कोऑपरेटिव फेडरलिज्म की बात किया करते थे।
We have all come together to register our strong protest against this and to preserve the federal structure.
Of India. Today, we are marking the beginning of a renewed fight that would herald a dawn of ensuring equitable treatment of the states. This fight would also strive to maintain a balance in the central-state relations. Thus, the 8th of February 2024 is going to be a red letter day in the history of the Republic of India.
वहीं अब ये ट्वीट देखिए, कर्नाटक सरकार में मंत्री प्रियांक खड़गे ने पहले 4 फरवरी को लिखा, बारह लाख उन्नीस हजार सात सौ बयासी करोड़ में से यूपी को दो लाख अट्ठारह हजार आठ सौ सोलह करोड़ मिल रहा, बिहार को एक लाख बाईस हजार छह सौ पिचासी करोड़, मध्य प्रदेश को पिचानवे हजार सात सौ बावन करोड़, महाराष्ट्र को सतहत्तर हजार तिरपन करोड़, कर्नाटक को सिर्फ चवालीस हजार चार सौ पिचासी करोड़ दिया जा रहा, जबकि कर्नाटक देश की अर्थव्यवस्था में सबसे ज्यादा योगदान करने वाले राज्यों में से एक है। कर्नाटक में बीजेपी के 27 सांसद हैं और उनमें से एक भी नहीं जिसके पास रीढ़ हो कि वो कर्नाटक के साथ इस अन्याय पर बोलने की हिम्मत दिखा सके। ये लोग प्रधानमंत्री से इतना डरते क्यों हैं? केंद्र सरकार को कर्नाटक के साथ शत्रु जैसा व्यवहार करना बंद कर देना चाहिए। फिर 7 फरवरी को प्रियांक ने फिर यह मुद्दा उठाया और लिखा, कर्नाटक विभिन्न टैक्स से पूरे साल में 4.3 लाख करोड़ इकट्ठा करता है। बावजूद इसके हमारे राज्य का जितने पैसे पर हक होना चाहिए, हमें बीजेपी की सरकार से उसका सिर्फ 12 से 13 फीसदी ही मिल रहा है। फोर्टीन्थ फाइनेंस कमीशन में हमारा एलोकेशन 4.71 फीसदी होना चाहिए था, लेकिन फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन में उसे घटाकर 3.65 फीसद कर दिया, जिसकी वजह से कर्नाटक को सीधा सीधा तिहत्तर हजार पांच सौ तिरानवे करोड़ का घाटा हो गया। निर्मला सीतारमन देश की वित्त मंत्री राज्यसभा में अपना प्रतिनिधित्व कर्नाटक राज्य से कर रही हैं। बावजूद इसके उन्होंने फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन की उस अंतरिम रिपोर्ट को खारिज कर दिया जिसमें यह सुझाया गया था कि कर्नाटक के नुकसान की भरपाई के लिए कर्नाटक राज्य को पच्चीस हजार चार सौ उनसठ करोड़ का स्पेशल ग्रांट दिया जाना चाहिए। क्या बीजेपी जवाब देगी कि आखिर कर्नाटक को कॉम्पनसेट करने का ये प्रपोजल क्यों ठुकराया गया? Hashtag my tax my right. अब एक और ट्वीट में प्रियांक खड़गे ने सवाल उठाया कि जब विश्वगुरु यानी मोदी, जब विश्वगुरु रशिया यूक्रेन का युद्ध रुकवा सकते हैं, याद है ना इनके मंत्रियों से लेकर गोदी मीडिया ने ऐसा प्रचार आपके सामने कई दिन तक किया था, तो उसी पर सवाल उठाते हुए प्रियंक ने पूछा, तो ये बताओ कि वो सूखा से राहत देने के लिए 18,000 करोड़, मनरेगा में 50 अतिरिक्त दिनों का रोजगार, टैक्स का डिस्ट्रीब्यूशन सही तरीके से और कर्नाटक को पच्चीस हजार चार सौ करोड़ का स्पेशल ग्रांट क्यों नहीं दे देते, जैसा कि फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन ने सुझाया था, रिकमेंड किया था।
असत्य। One, it says for drought relief, which is disaster relief, zero has been given by the central government. Disaster management 6196 crore and capital investment 6280 crore. दोनों मिला करके 124476 is what is the amount, but disaster management 6196 crore has been given. अगर हमने डिजास्टर रिलीफ के लिए पैसा दे दिए, ये कैसे एडवर्टाइजमेंट में जीरो डाल रहे हैं, वो एक बात है। दूसरा, special grant in is now a mirage. Special grant के बारे में मैंने पहले शुरुआत में ही बोल दिया कि special grant recommendation, final recommendation में ही नहीं था। सो फाइनेंस कमीशन का रिकमेंडेशन जहां नहीं है उसको आप डाल रहे हो इधर।
Do you see the Congress flag? Do you see the Congress logo? Do you see the, our symbol anywhere? It's only the Indian flag and the Karnataka flag here. In fact, we have created a platform for them, all the BJP MPs or JDS MPs or anybody who wants to come and speak and clarify and challenge us on the statistics. Let them come and justify here. It's not a Congress program. It's a program for the people of the state. If they are really interested in, in the upliftment of the state, let them come here and speak.
एक और ट्वीट में प्रियंक ने लिखा, नरेंद्र मोदी कांग्रेस पर बरस रहे हैं, हमारा टैक्स हमारा पैसा, ये खेल कैसा है? तो हमसे पूछने की बजाय पीएम मोदी को सीएम मोदी से इस मुद्दे पर जवाब मांगना चाहिए। प्रधानमंत्री साहब, आपके पिछले बयान जरा आपको याद दिला दें। साथ ही बीजेपी कर्नाटक को टैग करके लिखा, इसका सच ढूंढ कर कृपया ट्रोल कीजिए। जून 2008 में वडोदरा के एक कार्यक्रम में भाषण देते हुए मोदी ने कहा था कि केंद्र करीब चालीस हजार करोड़ टैक्स के जरिए गुजरात से इकट्ठा करती है, लेकिन उसका सिर्फ ढाई फीसद ही राज्य को देती है। अगर केंद्र चाहे तो गुजरात को एक साल तक कोई पैसा देने की जरूरत नहीं है, बशर्ते फिर केंद्र गुजरात से कोई टैक्स भी ना इकट्ठा करे।
देश का एक कोना, अगर शरीर का एक अंग अगर काम नहीं करता है तो पूरा शरीर अपंग माना जाता है। शरीर जिस प्रकार से अगर देश का भी कोई कोना, देश का कोई क्षेत्र विकास से वंचित रह जाएगा तो देश विकसित नहीं हो सकता है।
वहीं 9 जनवरी 2012 को 10वें प्रवासी भारतीय दिवस पर बोलते हुए गुजरात के सीएम नरेंद्र मोदी ने कहा था, हमारी किस्मत ऐसी कहां कि हमें केंद्र या पीएम से कुछ मिल सके, हमें तो सब कुछ खुद ही करना पड़ता है। वहीं अक्टूबर 2013 में फोर्टीन्थ फाइनेंस कमीशन की बैठक में मोदी ने केंद्र सरकार को सुझाव दिया था कि केंद्र सरकार को राज्यों को टैक्स रेवेन्यू का बत्तीस फीसदी की जगह पचास फीसदी देना चाहिए।
अब वही पीएम मोदी सीएम मोदी को ही ट्रोल कैसे कर रहे हैं, जरा ये भी देखिए। 6 दिसंबर 2012 को बोले, गुजरात के लोग साठ हजार करोड़ भेजते हैं और बदले में उन्हें क्या मिलता है? उस पर आप बताते हैं कि आप हमें पैसा दे तो रहे हैं, गुजरात कोई भिखारी राज्य नहीं है। और संसद में देखिए पीएम मोदी क्या बोलते नजर आए।
मैं पूछना चाहता हूं आदरणीय सभापति जी, क्या अगर हिमालय कल कहना शुरू कर दें, हिमालय कल बोलना शुरू कर दें, ये नदियां मेरे यहां से बहती हैं, मैं तुम्हें पानी नहीं दे दूंगा, पानी का अधिकार मेरा है, देश का क्या होगा? देश कहां जाकर के रुकेगा? अगर जिन राज्यों में कोयला है वो कह दें कोयला नहीं मिलेगा, ये हमारी संपत्ति है, जाओ तुम अंधेरे में गुजारा करो, देश कैसे चलेगा? आदरणीय आदरणीय सभापति जी, ऑक्सीजन कोविड के समय हमारे यहां ऑक्सीजन की संभावनाएं पूर्वी कार्य में जो उद्योग है उसके साथ देश के पूरे देश को ऑक्सीजन की जरूरत थी। अगर उस समय पूरब के लोग कह करके बैठ जाते ऑक्सीजन को हम नहीं दे सकते, हमारे लोगों की जरूरत है, देश को कुछ नहीं मिलेगा, क्या होता देश का? उन्होंने संकट झेल करके भी देश को ऑक्सीजन पहुंचाया। देश के अंदर ये भाव तोड़ने का क्या प्रयास हो रहा है? क्या इस प्रकार से देश को हमारा टैक्स, हमारे मनी किस भाषा में बोला जा रहा है? ये देश के देश के भविष्य के लिए नया खतरा पैदा करने वाली बात है।
वहीं 20 मई 2012 को गुजरात के सीएम नरेंद्र मोदी बोल रहे थे कि अगर गुजरात दिल्ली में दूध देना बंद कर दे तो दिल्ली में कोई चाय तक न पी पाए। और ये देखिए सीएम से जब पीएम बन चुके मोदी तो क्या कहते हैं।
और इसलिए हमें भारत को एक अंग अंगांगी भाव से देखना होना चाहिए, उसको टुकड़ों में नहीं देखना चाहिए। जिस प्रकार से हिंदी और भाषा बोली जा रही है, देश को तोड़ने के लिए, राजनीतिक स्वार्थ के लिए नए नैरेटिव गढ़े जा रहे हैं, एक पूरी सरकार मैदान में उतर करके उन भाषा गढ़ रही है। इससे बड़ा देश का दुर्भाग्य क्या हो सकता है? आप मुझे बताइए, झारखंड का कोई आदिवासी बच्चा अगर ओलंपिक के खेल के अंदर जाकर के मेडल लेकर आएगा तो क्या हम ये सोचते हैं कि तो झारखंड का बच्चा है? पूरा देश कहता है हमारा देश है। जब एक झारखंड के बच्चे में अगर प्रतिभा देखते हैं और देश हजारों करोड़ रुपया, हजारों लाखों रुपया खर्च करके उसको अच्छे कोचिंग के लिए दुनिया के किसी देश में भेजता है, तो हम ये सोचेंगे कि खर्चा झारखंड के लिए हो रहा है, क्या देश के लिए नहीं हो रहा है? हम क्या करने लगे हैं, क्या भाषा बोलने लगे?
अब भाई कौन सही था या है, सीएम या पीएम?
आगे प्रियांक एक और ट्वीट करके पूछते हैं, कर्नाटक का पैसा कहां जा रहा है? कर्नाटका द्वारा दिया टैक्स का हर सौ रुपए में से हमें सिर्फ तेरह रुपए मिल रहा है। वहीं हर सौ रुपए टैक्स पर यूपी को तीन सौ तैंतीस रुपए, एमपी को दो सौ उनासी रुपए, बिहार को नौ सौ बाईस रुपए, ओडिशा को एक सौ सत्तासी रुपए मिल रहे हैं। हम पूरी तरह से संसाधनों को राज्यों में बांटने के पक्ष में हैं, लेकिन जहां से राष्ट्र में रोजगार पैदा हो रहा हो उसे आर्थिक रूप से ऐसे वंचित रखना सही नहीं। अगर यही बंटवारा थोड़ा पारदर्शी तरीके से होगा तो सभी के लिए बेहतर होगा। वहीं निर्मला सीतारमन ने अब संसद में आंकड़ों को बताते हुए जवाब दिया और पूछा, ऐसे में ये बताइए, जब ये आंकड़े हों तो कर्नाटक के साथ अन्याय कहां हो रहा है?
I want to assure this house, and I'll give you the data. Whatever the Finance Commission has recommended, I follow it to the last word. In the case of Karnataka, I will very clearly say, comparing with other Finance Commission periods, 13th Finance Commission period is 10, 2010-11 to 2014-15. Karnataka received 61,691 crores those 5 years. 14th Finance Commission, beginning 2015-16 to 2019-20, Karnataka received 1,51,309 crores. Our current 15th Finance Commission, which we are now from, uh, 2020-21 disbursing, as of 31st March 2026 is what that commission will relate to. But for the 4 years, Karnataka has already received one lakh twenty-nine thousand eight hundred fifty-four crores. 4 years compared to 5 years there. When 5 years, sorry? I'm talking about Finance Commission, madam. I'm talking about the Finance Commission related period, madam. We can always answer questions which you may ask of other period. This is Finance Commission related devolution. one lakh twenty-nine thousand eight hundred fifty-four already for the 4 years. It is estimated at the end of the fifth year, Karnataka would have received one lakh seventy-four thousand three hundred thirty-nine. Compare it with the previous Finance Commission, one lakh fifty-one thousand three hundred nine, and compare it in the current Finance Commission, one lakh seventy-four thousand.
तो ये तो तय है, जहां मोदी और उनकी पूरी मिनिस्ट्री जोर शोर से लगी है कि लोकसभा चुनाव मंदिर मस्जिद हिंदू मुसलमान पर केंद्रित रहे, ईडी और एजेंसियों का इस्तेमाल कर विपक्ष को कमजोर करती रहे, गोदी मीडिया के सहारे जनता के मुद्दे टीवी से गायब ही रहें, वहीं विपक्ष भी शिद्दत से सिर्फ असल मुद्दों, जनता से जुड़े मुद्दों पर सरकार को लपेटने और कटघरे में खड़ा कर जवाब मांगने पर आक्रामक है। देखना होगा जनता को क्या चाहिए, धर्म के नाम पर राजनीति या अपने रोजमर्रा के जीवन से जुड़े समाधान और उस पर चर्चा। कमेंट बॉक्स में अपनी राय दें, क्या चाहती है देश की जनता। सत्यमेव जयते।